हेलो, नमस्ते, नमस्कार बच्चों, most welcome in Utkarsh classes. और आज हम बात करने वाले हैं एमसीक्यू गियर अप के लास्ट बैच है। जी हाँ, बिल्कुल लास्ट एपिसोड कह सकते हैं आज। और आज हम बात करेंगे strategies for enhancement in food production, microbes in human welfare और कॉकरोच की बात की जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज का सफर। चलिए, तो डॉक्टर्स तैयार है सब लोग आप? तो पहला सवाल ये रहा आपके सामने, स्तंभों का मिलान करना है आपको। बहिःप्रजनन, संकरण, अंतरजातीय संकरण, बहिः संकरण दे रखा है, ठीक है। चलिए भाई, तो यहां जो हम बात करते हैं बहिःप्रजनन का मतलब क्या होता है, ये एक पहला ही सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अगर इस क्वेश्चन में बात करें तो पहला आता इन ब्रीडिंग, है ना, अंतःप्रजनन क्या होता है, बहिःप्रजनन और इन ब्रीडिंग, अंतःप्रजनन। अंतःप्रजनन का मतलब क्या होता है, एक ही स्पीसीज की बात करेंगे, एक ही ब्रीड की बात करेंगे, है ना। पर उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है उसमें फोर टू सिक्स जनरेशन की बात करते हैं। क्या फोर टू सिक्स जनरेशन की एक ही ब्रीड होनी चाहिए? चार से छह पीढ़ी की बात करेंगे और एक ही ब्रीड, एक ही नस्ल की बात करेंगे तो उसे इन ब्रीडिंग कहा जाता है, अंतःप्रजनन कहा जाता है। उसमें होमोजाइगोसिटी देखने को मिलेगी, समयुग्मजता देखने को मिलेगी। भाई अगर कुछ बदलाव नहीं होंगे तो पेरेंटल गुण आएंगे, है ना, प्योर लाइन बनेगी, शुद्ध वंशक्रम प्राप्त होगा। और इसमें एक फायदा क्या होता है पता है, इन ब्रीडिंग के अंदर, अंतःप्रजनन के अंदर शुद्ध वंशक्रम रहेगा तो एक तरह के लक्षण ही देखने को मिलेंगे, होमोजाइगोसिटी मिलेगी आपको। और जो हानिकारक रेसेसिव की बात करते हैं ना, हार्मफुल रेसेसिव ट्रेट है, लक्षण है, उनको हटाया जा सकता है। ये प्लस पॉइंट है। पर नुकसान क्या है, नुकसान होता है इनब्रीडिंग डिप्रेशन, है ना, यानी अंतःप्रजनन अवसादन, उत्पादन घट जाता है। तो ये सारी चीजें इनब्रीडिंग में होगी। अब यहां लिखा हुआ है आउटब्रीडिंग। आउटब्रीडिंग की अगर मैं बात करता हूं तो इसमें याद रखना बिना किसी संबंध वाले जंतुओं के मध्य प्रजनन की बात की जा सकती है, जिसमें एक ही नस्ल हो सकती है, है ना, एक ही नस्ल हो सकती है, अलग-अलग हो सकती है, भिन्न-भिन्न जातियां भी हो सकती है। तो ये चीजें बहिःप्रजनन या आउटब्रीडिंग कहलाती है। याद रखना आउटब्रीडिंग का मतलब यहां पे तीन टाइप हो सकता है, क्रॉस ब्रीडिंग हो सकता है, इंटरस्पेसिफिक हो सकता है, आउट क्रॉसिंग। ये आउटब्रीडिंग के ही टाइप होते हैं जो ncert में दे रखे हैं। तो आउटब्रीडिंग बहिःप्रजनन में एक ही नस्ल हो सकती है, अलग-अलग हो सकती है, अलग-अलग जातियां भी हो सकती है, ठीक है। तो ये एक का सेकंड होगा। क्रॉस ब्रीडिंग की बात करते हैं, संकरण। याद रखना क्रॉस ब्रीडिंग के अंदर नस्लें बदल जाती है, ब्रीड बदल जाती है। Superior males of one breed और दूसरा superior female of another breed की बात करेंगे डॉक्टर्स, यानी एक नस्ल के श्रेष्ठ नर का क्रॉस दूसरी नस्ल के श्रेष्ठ मादा के साथ। मोटी मोटी बात याद रखना है, है ना, डिफरेंट ब्रीड क्या है, डिफरेंट ब्रीड याद रखना है, जो आप याद रखेंगे इसके अंदर।
मोटी मोटी बातें, डिफरेंट ब्रीड, अलग अलग नस्ल की बात की जाएगी। और फेवरेट एग्जांपल हिसार डेल, क्या याद रखना है इसके अंदर एग्जांपल की बात की जाएगी, है ना, ये यहां आ जाएगा हिसार डेल, याद रखना। ncert का एग्जांपल हिसार डेल, है ना, पंजाब के अंदर जो बनाई गई है बीकानेरी एव्स और मेरिनो रैम से मिलकर हिसार डेल, ठीक है। अंतरजातीय संकरण, इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन, जहां जातियां बदल जाती है। म्यूल, खच्चर की बात करेंगे, हीनी की बात करेंगे। म्यूल जहां मेल डोंकी और फीमेल हॉर्स से बनाया जाता है। हीनी, हीनी के अंदर फीमेल डोंकी और मेल हॉर्स से बनता हीनी। ये इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन यानी जातियां अलग अलग हो जाती। क्या जातियां, दो अलग अलग संबंधित जातियों की बात की जाती है, फर्स्ट ऑप्शन होगा। तो इसका हो गया ये, और यहां हो जाएगा इसका फर्स्ट। आउट क्रॉसिंग की बात करेंगे, जहां ब्रीड एक ही होगी, सेम ब्रीड की बात की जाएगी, पर उसमें गैप होना चाहिए चार से छह पीढ़ियों का, फोर टू सिक्स जनरेशन का डॉक्टर्स गैप होना चाहिए, तो उसे कहते हैं आउट क्रॉसिंग। और फायदा क्या है, ncert कहती है ये इन ब्रीडिंग डिप्रेशन को कम करेगी, अंतःप्रजनन अवसादन को कम करने का काम आउट क्रॉसिंग का होता है, याद रखना। बेहतरीन सवाल। तो एक का सेकंड, एक का सेकंड, पहला एक ही मिल रहा है, इसका मतलब सीधा उत्तर दूसरा जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, फेवरेट क्वेश्चन, ये भी अच्छा सवाल है। झुंड या मवेशी सुधार के लिए काम में ली जाने वाली MOET, multiple ovulation embryo transfer technology की बात करें, MOET पर एक बेहतरीन सवाल neet में बनता है। क्या होता है, देखो नाम से ही पता चल रहा है, MOET की बात की जा रही है, है ना। तो सबसे पहले क्या होगा, MOET के अंदर फीमेल के अंदर बात करते हैं, ठीक है, एफएसएच हार्मोन का इंजेक्शन लगाया जाता है। भाई किसका, एफएसएच हार्मोन का इंजेक्शन लगाया जाता है, ठीक है। तो याद रखना इसमें सबसे पहले एफएम है ना, एफएसएच कहां गया ढूंढो इसमें, यहां पर देखिए administrated hormone with FSH like activity. तो फीमेल को एफएसएच हार्मोन लगाया जाएगा, उसकी वजह से ओवुलेशन बढ़ जाएगा, ग्राफिन पुटिकाएं बढ़ेगी, ग्राफिन पुटिकाएं ज्यादा तो अंडों का निर्माण ज्यादा होता है, सिंपल सी बात है। यानी हम बात कर सकते हैं इसके अंदर पुटक परिपक्वन और उच्च अंडोत्सर्ग का प्रेरण होगा, यानी फॉलिक्यूलर मैचुरेशन और सुपर ओवुलेशन। भाई एफएसएच का काम क्या है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, Primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, Graafian follicles बनाएगा। फॉलिकल्स ज्यादा तो उसमें एग भी ज्यादा, मल्टीपल या सुपर ओवुलेशन होगा, यानी छह से आठ अंडे बनेंगे, है ना। तो पहला होगा ये वाला, दूसरा हम बात करते हैं स्टेप ये हो गया। उसके बाद क्या करेंगे, फिर हम बात करते हैं, ये देखिए इसके अंदर दे रखा है ये animals either mated with allied bull और आर्टिफिशियल इंसेमिनेटेड, जो वीर्य है जिसे हमें संग्रहित किया है एक अच्छे बुल का, फिर उसको इंजेक्ट किया जाएगा पशु को या सर्वोत्कृष्ट सांड बैल से सम, है ना, संगमित मेटेड करवाया जाता है या कृत्रिम वीर्य सेचन करवाया जाता है। उस फीमेल में कृत्रिम वीर्य सेचन करवाया जाता है, याद रखना आर्टिफिशियल इंसेमिनेटेड, ये थर्ड स्टेप होगा। उसके बाद क्या होगा, उस फीमेल के अंदर 8 से 32 कोशिकीय अवस्था बनेगी, ठीक है ना, fertilise egg 8 to 32 cell stage की, ठीक है। उसके बाद उन एग को, फर्टिलाइज एग को बाहर निकाला जाएगा, सरोगेट मदर के अंदर डाल दिया जाएगा। तो यहां ये चौथा स्टेप होगा। तो ये ncert में दे रखा है, बहुत अच्छा सवाल है बच्चों। तो यहां पे सेकंड फर्स्ट होगा, सेकंड पहले आएगा, सेकंड आएगा, उसके बाद हम बात करते हैं फिर फोर्थ ऑप्शन आएगा, ठीक है, फिर थर्ड और फर्स्ट, यही बचा है। थर्ड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही जवाब होगा। क्या बात है। तो ये एमओईटी की टेक्निक याद रखना है। एफएसएच का यूज किया जाएगा, सुपर ओवुलेशन होगा, 6 से 8 एग बनेंगे, फिर क्या किया जाएगा, वीर्य सेचन, कृत्रिम वीर्य सेचन, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। उसके बाद हम बात करते हैं फर्टिलाइज एग बनेगा, उनको हम बाहर निकालेंगे, सरोगेट मदर में यूज करेंगे। सिंपल सा प्रोसेस है। चलिए आगे बढ़ते हैं डॉक्टर्स, एक और बेहतरीन सवाल, apiculture, pisciculture, sericulture, lac culture, बताइए इसके अंदर क्या होना चाहिए भाई, है ना। तो एपीकल्चर का मतलब क्या है, मधुमक्खियों से है भाई। मधुमक्खियों का संवर्धन, कल्चर ऑफ बी की बात करते हैं, बिल्कुल एपिस इंडिका, डोरसाटा, मेलिफेरिया, फ्लोरिया, है ना, पढ़ते हैं। तो यहां मधुमक्खियों का संवर्धन एपीकल्चर कहलाता है, बिल्कुल सही है। मधुमक्खियों के अंदर जो बात करते हैं कास्ट होती है, ड्रोन, ड्रोन पार्थेनोजेनेसिस से बनती है, अनिषेक जनन से बनती है। एन होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं। जो वर्कर फीमेल होती है, क्वीन एक सिंगल होगी वो भी फीमेल है। क्वीन जो 5 साल तक जिंदा रहती है, है ना, रॉयल जेली फूड खाती है, ठीक। वर्कर जो होते हैं वो भी फीमेल है पर बंदी होते हैं, स्टेराइल होते हैं, ठीक है। बेचारे के पास बास्केट होता है, पॉलन बास्केट, पॉलिनेशन में हेल्प करती है, इंसेक्ट पॉलिनेशन में बी का सबसे ज्यादा रोल होता है, है ना। सेकंड, उनके एब्डोमेन के अंदर वैक्स ग्लैंड होती है, कॉम बनाने का काम करते हैं, बच्चों का प्रोटेक्शन करते हैं, खाना लेकर आते हैं, सिक्योरिटी का काम करते हैं, काम सबसे ज्यादा वर्कर करते हैं, ठीक है। स्टिंग होता है, कोई छेड़ता है तो स्टिंग भी दिया कुदरत ने, ठीक, ये वर्कर की बात करते हैं, है ना। फ्रेंच साइंटिस्ट को उसके लिए नोबेल प्राइज मिला, उन्होंने बताया कि मधुमक्खियों की जो मूवमेंट्स होती है, जो मूवमेंट्स है जिसे कहते हैं लैंग्वेज ऑफ हनी बी, उसके लिए नोबेल प्राइज मिला था उनको, ठीक है। पीसी कल्चर की बात करते हैं, culture of all types of aquatic organism. देखो क्या लिखा है पीसी कल्चर में, सभी प्रकार के जलीय जीवों का संवर्धन किया जाता है, उसे एक्वा कल्चर कहते हैं बच्चों, है ना। सभी प्रकार के जलीय जीव की बात की जाएगी जिसमें प्रॉन भी होगा, केकड़ा भी होगा, तो वो एक्वा कल्चर कहलाता है। पीसी कल्चर में केवल फिश की बात की जाएगी, क्या ओनली फिश होगा। क्या होगा? ओनली फिश होगा। ये जो बात की जा रही है एक्वाकल्चर कहलाता है। क्या कहलाता है? एक्वाकल्चर कहलाता है। याद रखिएगा, एक्वाकल्चर कहते हैं इसे। ये बात बिल्कुल सही नहीं है। सेरीकल्चर में सिल्क वर्म बॉम्बिक्स मोराई की बात की जाती है, सहतूत मलबेरी के प्लांट पर हम बात करते हैं, राइट। लेग कल्चर लाख कीट का संवर्धन, तो गलत जो है वो पीसी कल्चर होगा। पीसी कल्चर में केवल फिश होगी, याद रखना। एक्वेकल्चर के अंदर सभी चीजें सम्मिलित होती है। एक बाउंसर सवाल neet में आया था, फिश की बात करते हैं जो फ्रेश वाटर है, आपको पता कतला है, लेबियो रोहिता वगैरह की बात करते हैं, है ना। जो समुद्री की बात करते हैं, मागुर भी आ गई फ्रेश वाटर में। जो मरीन फिश की बात करते हैं जिसके अंदर ट्यूना फिश है, है ना, मकरेल है, ट्यूना, मकरेल, सालमन, इन सब के अंदर ओमेगा फैटी एसिड पाया जाता है। बाउंसर क्वेश्चन था neet का, ओमेगा फैटी एसिड किससे मिलता है? ध्यान रखना, मकरेल उत्तर था उसके अंदर, मकरेल है ना, मरीन फिश होती है, मकरेल से, ट्यूना से भी ओमेगा फैटी एसिड मिलता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आ चुका है। ठीक, पंफ्रेट सबसे ज्यादा खाई जाने वाली मरीन फिश होती है, सबसे ज्यादा दरियाई मच्छी की बात करते हैं इंडिया के अंदर पंफ्रेट का इस्तेमाल किया जाता है, है ना। सुमई भी अच्छी है, ठीक है। तो यहां जो हम बात करते हैं ये थोड़ा सा नॉलेज आपको ध्यान रखना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिसारडेल क्वेश्चन है डॉक्टर्स, हिसारडेल भेड़ की नस्ल है जिसे किसके संकरण द्वारा विकसित किया गया? हिसारडेल की अभी हमने पढ़ा है, बीकानेरी एव्स और पंजाब की मेरिनो रैम्स को मिलाकर पंजाब के अंदर बनाया गया था हिसारडेल, है ना। हिसारडेल की बात करते हैं, संकरण द्वारा बनाया गया था, है ना, डेवलप्ड बाय क्रॉसिंग की बात करते हैं। तो बीकानेरी एव्स और मरीनो रैम्स, मरीनो एव्स, पहला ही देखिए बीकानेरी एव्स और मरीनो रैम्स पंजाब के अंदर बनाई गई थी, बिल्कुल सही है, है ना। तो पहला ही उत्तर जो है वो बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है, बीकानेरी एव्स और मरीनो रैम्स भेड़ है, इसे हिसारडेल कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, पादप प्रजनन के मुख्य चरणों को व्यवस्थित करना है। क्या करना है? व्यवस्थित करना है। बहुत अच्छा सवाल है। Main step of plant breeding की बात करते हैं। प्लांट ब्रीडिंग के अंदर हम बात करते हैं, मैं किसान हूं, सबसे पहले क्या करूंगा, अच्छी अच्छी वैरायटी जर्म प्लाज्म का कलेक्शन करूंगा, संग्रहण करूंगा, इधर जाऊंगा, उधर जाऊंगा, उधर जाऊंगा, हर खेतों में जाऊंगा, बेस्ट जर्म प्लाज्म का, है ना, क्या करूंगा, कलेक्शन करूंगा। पहला कलेक्शन होगा, उसमें से बेस्ट का सिलेक्शन करूंगा, ठीक। फिर उनमें से क्या कराऊंगा, उनमें क्रॉसिंग करवाऊंगा। क्रॉसिंग करवाने के बाद उनकी टेस्टिंग करूंगा, सही है कि नहीं है। टेस्टिंग में पास हो गए तो फिर मैं उनका कमर्शियलाइजेशन करूंगा, व्यापार करूंगा। मैं हो गया बड़ा किसान, अब छोटे से बड़ा किसान हो गया। तो यहां हम बात करते हैं, सबसे पहले कलेक्शन किया जाएगा। क्या किया जाएगा? कलेक्शन ऑफ वैरायटी या जर्म प्लाज्म की बात करते हैं, अच्छी अच्छी।
जो हम बात करते हैं डिफरेंट अलील्स का जो कलेक्शन है, अलग अलग युग्म विकल्पियों की बात कर सकते हैं फसलों के अंदर जो पाए जाते हैं, ठीक है, है ना, डिफरेंट अलील्स है ना, जो बात करते हैं present in crops, germ plasm का कलेक्शन होगा। तो पहला स्टेप तो यही होगा। सेकंड हम बात करते हैं फिर इनके अंदर सिलेक्शन करेंगे, क्या करेंगे इसका में, है ना, फिर देखिए टेस्टिंग का सिलेक्शन है, टेस्टिंग और सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट, देखिए वो सिलेक्शन की बात करेंगे। फिर क्या करेंगे, सिलेक्शन, पहले कलेक्शन, फिर उसमें से भी बेस्ट का सिलेक्शन करूंगा, है ना, उसमें से भी बेस्ट देखूंगा, श्रेष्ठ पुनर्योगज का चयन करूंगा। उसके बाद मैं क्रॉस करवाऊंगा, क्या करवाऊंगा, क्रॉसिंग करवाऊंगा, कलेक्शन फिर सिलेक्शन फिर क्रॉसिंग होगी। उसके बाद मैं क्या करूंगा, evolution and selection of parents की बात करता हूं, उनका एवोल्यूशन करूंगा, ठीक है ना। और ये रहा इसके अंदर फोर्थ, और फिर हम जो बात करते हैं इसके अंदर जो है, क्या है इसके अंदर, क्लियर है। फिर क्या आ गया, कमर्शियलाइजेशन की बात करते हैं, क्या आ गया, कमर्शियलाइजेशन की बात करते हैं, टेस्टिंग, रिलीज एंड कमर्शियलाइजेशन। तो आप देख सकते हैं फिफ्थ की बात करते हैं, पहला जो है फिफ्थ आएगा, उसके बाद हम बात करते हैं इसमें, ठीक है, इसमें जो ऑप्शंस रहेगा इसमें ये एवोल्यूशन सिलेक्शन पेरेंट्स ये चला जाएगा बेटा। एवोल्यूशन देखो यहाँ है, ये सेकंड वाला, ये सेकंड होगा, ये थर्ड होगा, दोनों में लिखा है, ध्यान रखना, एवोल्यूशन और सिलेक्शन में याद रखना, पूरा पढ़ना। ये टेस्टिंग भी दे रखा, पहले क्या आएगा, ये एवोल्यूशन और सिलेक्शन आएगा, एवोल्यूशन और सिलेक्शन जो जनकों का मूल्यांकन और चयन होगा, सेकंड वाला, यहां भी सेकंड, यहां भी सेकंड। उसके बाद हम बात करते हैं इसमें से क्रॉसिंग होगा थर्ड, क्या होगा ये थर्ड, क्रॉसिंग होगा थर्ड, क्या होगा थर्ड। उसके बाद हम बात करते हैं इसके अंदर जो, ठीक है ना, ये दिख रहा है इसके अंदर फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है। उसके बाद हम बात करते हैं इसके अंदर टेस्टिंग होगा, क्या होगा, टेस्टिंग होगा। उसके बाद हम बात करते हैं इसके अंदर जो आपको दिख रहा है इसमें फोर्थ कमर्शियलाइजेशन, क्या होगा, कमर्शियलाइजेशन। तो आप देख सकते हैं इसमें जो थर्ड ऑप्शन मैच कर रहा है, मेरी बात सुनना फिर से, कलेक्शन किया जाएगा, कलेक्शन किया जाएगा, क्या किया जाएगा, पहले कलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं एवोल्यूशन और सिलेक्शन, है ना, एवोल्यूशन और सिलेक्शन, एवोल्यूशन और सिलेक्शन किया जाएगा। सिलेक्शन के बाद हम बात करते हैं थर्ड के अंदर फिर क्रॉसिंग की जाएगी, क्या की जाएगी, क्रॉसिंग की जाएगी। क्रॉसिंग करने के बाद चौथा हम बात करते हैं इनमें टेस्टिंग की जाएगी। की पॉइंट याद रखना, टेस्टिंग की जाएगी, क्या की जाएगी, टेस्टिंग की जाएगी। और टेस्टिंग करने के बाद पास होने के बाद हम बात करते हैं इसका कमर्शियलाइजेशन किया जाएगा, क्या कमर्शियलाइजेशन किया जाएगा, ठीक है ना। ये चीज याद रखना, collection, evolution and selection, crossing, फिर बाद में टेस्टिंग और फिर कमर्शियलाइजेशन। तो यहां आप देख सकते हैं जो ऑप्शन होगा वो थर्ड ऑप्शन है ना, क्या होगा, ये चौथा लिखा हुआ है ना, ध्यान से पढ़ना बेटा ऑप्शन, ध्यान रखना, एवोल्यूशन सिलेक्शन जो होगा पहले होगा, यहां भी सिलेक्शन लिखा है और टेस्टिंग के ध्यान रखना। तो यहां ऑप्शन थर्ड ऑप्शन क्या होगा, सही माना जाएगा बेटा, ठीक है, याद रखना इसके अंदर, क्लियर है। तो फिफ्थ, फिर सेकंड की बात करते हैं, एवोल्यूशन और सिलेक्शन ऑफ पेरेंट्स की बात की जाएगी, क्लियर है, याद रह जाएगा। तो ये चीजें याद रखनी है बेटा इसके अंदर, क्लियर।
फिर ये देखिए क्रॉस क्रॉसिंग होगी। उसके बाद हम बात करते हैं इसमें थर्ड जो दिख रहा है ये सिलेक्शन टेस्टिंग ऑफ सुपीरियर रिकॉम्बिनेंट, और उसके बाद हम बात करते हैं ये फोर्थ होगा बेटा, सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गलत मिलान का चयन करना है। क्या इनकरेक्ट मैच पूछा है, क्या है इनकरेक्ट मैच की बात करते हैं, क्या है इनकरेक्ट की बात करते हैं बेटा, क्या है इनकरेक्ट की बात की जाएगी। हाँ गलत पूछा है तो देखिए गलत में बात करते हैं हिमगिरी, वीट, देखो हीट होगी तो हिमगिरी, दादागिरी हिमगिरी आया ठंडक, गर्मी और ठंडक साथ साथ में ही याद रखना, वीट हिमगिरी से है। लीफ एंड स्टीप और हिल बंट याद रखना, हिल पर्वत है, हिम है और देखो हीट है तो पिघलेगी बर्फ। याद करने का तरीका वीट, हिमगिरी और हिल बंट याद रखना, हिल बंट बिल्कुल सही है। एनसीईआरटी के अंदर बात करते हैं वीट की जो वैरायटी होती है हिमगिरी, ये रोग प्रतिरोधकता प्रदान करती है लीफ और स्ट्रिप रस्ट और हिल बंट के खिलाफ, ठीक है। पर्ण के अंदर धारी कीट रोग होता है, बिल्कुल सही लिखा है। सरसों पूसा स्वर्णिम की बात करते हैं, पूसा स्वर्णिम सरसों का काला रोट, ब्लैक रोट और मस्टर्ड होता है क्या? जी नहीं। यहां बात करते हैं ब्लैक रोट और मस्टर्ड नहीं होता, ब्लैक रोट कॉलीफ्लावर होता है। यहां बात करते हैं सरसों के अंदर तो व्हाइट रस्ट होता है, है ना, श्वेत कीट रोग होता है। ध्यान रखना सरसों की पत्तियों पर श्वेत कीट रोग होता है, याद रखना भाई, है ना, श्वेत कीट रोग की बात की जाएगी। लोबिया पूसा कोमल की बात करते हैं, जीवाणु अंगमारी बैक्टीरियल ब्लाइट सही है क्या? काउ पी की बात करते हैं, पूसा कोमल, गाय भोला भाला जानवर है, याद रखना काउ कोमल है, काउ कोमल याद रखना, काउ कोमल, और ये बिल्कुल सही लिखा है, बैक्टीरियल ब्लाइट डिजीज होती है। मिर्ची की बात करते हैं, हमेशा सदाबहार होती है, चिली सदाबहार, क्वेश्चन ये भी बन सकता है, चिली सदाबहार है, हर खाने के अंदर फास्ट फूड के अंदर मिर्ची है, चिली सदाबहार है, बिल्कुल सही है। और अगर हम बात करते हैं किसके प्रति प्रतिरोधकता देगी, resistance, chilli mosaic virus, tobacco mosaic virus, leaf curl, ठीक है ना, बिल्कुल सही लिखा है ये भी, तो ये गलत दे रखा है। व्हाइट रस्ट होता है, श्वेत कीट रोग होगा यहां पर, तो ये गलत मिलान है, दूसरा याद रखिएगा, दूसरा यहां पर उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैक्सिकन गेहूं की किस्म देखो, सोनोरा 64, लर्मा रोजो 64 है। भारतीय कृषि के लिए गामा विकिरण याद रखना, म्यूटेशन के अंदर म्यूटेशन का इस्तेमाल किया जाता है, एक भी क्वेश्चन आ चुका है, और गामा किरणों का इस्तेमाल किया जाता है उत्परिवर्तन के अंदर, याद रखिएगा उत्परिवर्तन के अंदर, क्या उत्परिवर्तन म्यूटेशन के अंदर गामा रेज का इस्तेमाल किया जाता है, किसका? गामा रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है। तो मुझे बताओ सोनोरा 64 से क्या बनाई जाएगी? सरबती सोनारा बनी। देखो सोनोरा से ही सरबती सोनोरा, और लर्मा रोजो से पूसा लर्मा का निर्माण किया गया है।
याद रखिएगा गामा रेडिएशन द्वारा। ये क्वेश्चन भी आ चुका है कि म्यूटेशन में किन किरणों का, किन रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है, गामा रेज का इस्तेमाल किया जाता है। जया रत्ना तो आपके चावल की है, क्या है, राइस की वेराइटी है, ये गेहूं की वेराइटी है मैक्सिकन, राइट, याद रखिएगा। सरबती सोनोरो पूसा लर्मा, सरबती सोनारो पूसा लर्मा वीट की है, राइस के लिए जया रत्ना आती है, ताइचुंग है ना, ये भी आती है, ठीक है ना, राइस के लिए। फिलीपींस के अंदर राइस का इंस्टीट्यूट है, है ना, ध्यान रखना, चावल का अंतर्राष्ट्रीय केंद्र जो है वो फिलीपींस के अंदर है। क्लियर है? तो यहां पर जो हम बात करते हैं पहला ही उत्तर जो है बिल्कुल क्या है, सही जवाब होगा। पूसा सदाबहार तो चिली के लिए है, हिमगिरी हम बात करते हैं वीट के लिए है, स्वर्णिम ब्रेसिका की बात करते हैं काउपी के लिए है, ठीक है। तो यहां पहला ही उत्तर क्या है, बिल्कुल सही जवाब होगा। एक और चीज जो बाउंसर सवाल आ सकता है, नॉर्मन बोरलॉग का नाम याद रखना, नोबेल प्राइज विनर है, पीस शांति के लिए उन्हें मिला था। ग्रीन रिवोल्यूशन हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं और भारत में एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक माना जाता है। और अमूल दूध की बात कर ली जाए तो वर्गीज कुरियन का नाम आता है, श्वेत क्रांति, जी हाँ, व्हाइट रिवोल्यूशन के जनक वर्गीज कुरियन है। एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक माना जाता है। नॉर्मन बोरलॉग को है ना हरित क्रांति का पूरे इंटरनेशनल लेवल पे हम बात करते हैं, ध्यान रखना, क्लियर। नोबेल प्राइज विनर थे नॉर्मन बोरलॉग। तो ये चीजें याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और अच्छा सवाल, कीट पीड़क प्रतिरोधकता के संदर्भ में गलत बताना है भाई, है ना, गलत बताना है, गलत ध्यान रखिए। क्या पूछा है, इनकरेक्ट की बात कर रहे हैं। पूसा गौरव रैपसीड है ना, ब्रासिका की किस्म की बात करते हैं। रेजिस्ट टू एफिड, एफिड से रेजिस्ट होती क्या? पूसा गौरव की बात करते हैं, ब्रेसिका के लिए है और ये एफिड से प्रतिरोधी होती है, बिल्कुल सही बात है। Pusa same two same three NCERT में दे रखा है। फ्लैट बीन के लिए बात करते हैं किस्म, रेजिस्ट टू जैसिड है, एफिड है, फल भेदक प्रतिरोधी है, बिल्कुल सही है, ncert की लाइन है। Pusa same two same three flat bean है ना, same two same three flat bean. Gaurav की बात करते हैं, ब्रेसिका एफिड के लिए है। पूसा स्वानी भिंडी की किस्म है, Pusa Swani variety of okra, resist to shoot और फ्रूट बोरर की बात करते हैं, ये बात भी सही है। Pusa A for variety of bhindi इसी का नाम है, ये ए फॉर पूसा स्वानी ही है, ncert ने कहा है पूसा स्वानी या ए फॉर, ए फॉर एक ही है, दोनों सेम ही होती है। इसका मतलब सेम होगी तो ये इसका उत्तर ये जाएगा। जेसिका एफिड प्रतिरोधी ये नहीं होती है, याद रखिएगा। एक ncert में और खूबसूरत लाइन दे रखी है, येलो मोजेक वायरस से जो भिंडी होती है, परभनी क्रांति, क्या याद रखना, परभनी क्रांति याद रखिएगा। अच्छा सवाल है, परभनी क्रांति की बात करते हैं, है ना, परभनी क्रांति जो है येलो मोजेक वायरस के प्रति प्रतिरोधकता है, येलो मोजेक वायरस के लिए जानी जाती है।
येलो मोजेक वायरस से प्रतिरोधी है, रजिस्ट होती है। यह भी एक बेहतरीन सवाल माना जाता। तो गलत कौन सा हो गया? चौथा। ये दोनों एक ही है, यही जाएगा। जेसीड और एफिड के लिए नहीं होते हैं, डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एटलस की बात की जा रही है। डॉक्टर्स अगर एटलस 66 की बात करते हैं, गेहूं की अच्छी किस्म की बात कर सकते हैं। जी हां, जिसमें आयरन अच्छा होता है, क्या है ना, जो लाल गेहूं की बात करते हैं वो आयरन वाली है। तो यहां एक किस्म है जिसमें बताइए क्या होगा, चावल की है क्या, गेहूं की है? जी हां, है ना, गेहूं की है। राइस की ये नहीं होती है, राइस की नहीं होती। जया, रत्ना, ये याद रखना है, है ना। और ताइचुंग की बात करते हैं, ये जो है I R seven, I R eight, I R eight, I R eight, Taichung, Jaya, Ratna, ये सब चावल की है। ठीक है, यहां वीट है और प्रोटीन ज्यादा देखने को मिलता, बिल्कुल सही है। तो यहां पर गेहूं और प्रोटीन के लिए एटलस 66 जानी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए गन्ने की बात की जाएगी। गन्ना उत्पादक गन्ने की फसल में भिन्न में से कौन सा संयोजन देखना चाहता है? अगर हम बात करते हैं, जी हां, अगर हम बात करते हैं इसके अंदर, बिल्कुल, तो यहां देखिए which one of the following combination would a sugar cane farmer look for the sugar cane crop. तो गन्ने की बात करते हैं, गन्ना मोटा होना चाहिए, आपको पता है। तो सेकेरम ऑफिसिनेरम, सेकेरम बारबेरी है ना, बारबेरी जो है नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं, सेकेरम क्या है, साउथ इंडिया की है, है ना। दोनों को मिलाकर जो गन्ना बनाया गया है वो मोटा है, है ना। ठीक, स्टेम लॉन्ग इंटरनोड, अगर लंबे पर होंगे तो लंबाई बढ़ेगी, हाई शुगर कंटेंट होगा और रोग प्रतिरोधी होगा, बिल्कुल सही है। मोटा तना, उच्च शर्करांश, प्रचुर पुष्पन, फूलों के लिए हम इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। छोटे पर्व, शॉर्ट इंटरनोड्स नहीं होंगे और लो शुगर नहीं होगी, तो मतलब क्या, तो शुगर ज्यादा होगा, गन्ना मोटा होगा, इंटरनोड बड़ा होगा, ये सब। और आपको पता है इंटरनोड को बड़ा करने के लिए जिबरेलिन हार्मोन का भी इस्तेमाल किया जाता है, बॉल्टिंग इफेक्ट जिसे कहते हैं, राइट। तो यहां पर पहला ही उत्तर जो है वो बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन भी एआईपीएमटी में रहा, बड़ा आसान सवाल है, पर क्या है कि डेटाबेस क्वेश्चन सबसे ज्यादा टफ मानता हूं मैं, है ना। अगर आया तो बड़ी बात है, नहीं आया तो फिर ठीक है ना। तो भारत में हरित क्रांति किस दौरान हुई? मैंने अभी कहा था नॉर्मन बोरलॉग को फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, और भारत के अंदर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। और ये जो हरित क्रांति की बात की जा रही है इंडिया में, ये मिड सिक्सटी के अंदर हुई थी। कब हुई थी? मिड सिक्सटी, याद रखना, मध्य 1960 की बात करते हैं तो 1960 के अंदर हरित क्रांति मानी जाती है। 70 मत लगा देना, 1960 की बात करते हैं, ठीक है, याद रखना 1960 की बात की जाएगी, है ना। ये डेटाबेस क्वेश्चंस होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
माइक्रोब्स की तरफ चलते हैं। चलिए निम्न कथनों को पढ़िए और आपको बताना इसमें से कथन कौन से सही है, राइट है। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। हाँ, लैक्टिक अम्ल जीवाणु अम्ल उत्पन्न करते हैं जो दुग्ध प्रोटीन को स्कंदित और आंशिक रूप से पचा देता है। बिल्कुल सही है। मिल्क की डाइजेशन की बात करते हैं, हमने कहा था ना कि ज्यादातर जो एडल्ट होते हैं वो दूध का डाइजेशन नहीं कर पाते, इंटॉलरेंस होता है, लैक्टोज इंटॉलरेंस, ये जीवाणु ही काम करते हैं। बिल्कुल सही लिखा है, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया ही जो मिल्क के डाइजेशन में रोल प्ले करते हैं, याद रखिएगा, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, दूध की तुलना में दही कम पौष्टिक होता है। क्या लिखा? कर्ड इज लेस न्यूट्रिएंट। क्यों भाई? एनसीईआरटी क्या कहती है? कर्ड जो है ज्यादा न्यूट्रिशन वाला होता है। क्यों? क्योंकि लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होंगे, क्या करेंगे? विटामिन बी बारह का प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, बी बारह होगा, और पता बी बारह जो होता है बहुत महत्वपूर्ण है, जी हाँ, जिसकी कमी से पर्निशियस एनीमिया हो सकता है। अगर बी बारह होगा तो आरबीसी अच्छी बनेगी, रक्त अच्छा बनेगा, ठीक है। और ये एलएबी लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया हमारे आमाशय में, स्टमक में दूसरे हानिकारक बैक्टीरिया को खत्म करने का काम करते हैं। डायरिया हो जाता है, दस्त लगती है तो दही चावल खाते हैं अपन, क्या दही चावल खाते हैं, वो दही में बैक्टीरिया जो है अच्छे वाले हैं, वो हमारे अंदर जो डायरिया पैदा करने वाले बैक्टीरिया को हटा देते हैं, तो ये भी बेनिफिट होता है। तो इसका मतलब ये गलत चीज लिखा है, ये तो ठीक है और ये गलत हो गया। Cheese is partially degraded concentrate of milk fat और केसिन। पनीर आंशिक रूप से पचा हुआ सांद्रित दूध, वसा और प्रोटीन होता है। बिल्कुल, पनीर के अंदर प्रोटीन भी अच्छा होता है, है ना। वसा की बात करते हैं, सांद्रित दूध वसा भी मिलता है, ये बात बिल्कुल क्या है, चीज के लिए सही है। Large hole Swiss cheese is ripen by fungus Propionibacterium shermanii. क्या लिखा है, ध्यान से पढ़ना। बड़े बड़े छिद्र वाली स्विस पनीर की बात कर रहे हैं, स्विस पनीर की बात करते हैं, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शेरमानी बैक्टीरिया होता है, कवक नहीं होता बच्चों। छोटी छोटी चीजें याद रखिएगा, ये कवक नहीं होता है, क्या फंगस नहीं होता है, ये बैक्टीरिया होता है। क्या होता है? बैक्टीरिया होता है। लार्ज हॉल होंगे तो CO2 ज्यादा निकलेगी, थोड़ा सॉफ्ट पनीर बनेगा। फूड फैक्ट्री देखते हो डिस्कवरी पर, यही तो चीज है। तो ये चीज क्या हो गई, गलत हो गया। रॉक्यूफोर्ट चीज राइपन बाय पेनिसिलियम, बिल्कुल सही है। रॉक्यूफोर्ट पनीर की बात करते हैं, पेनिसिलियम इसको क्या करता है, परिपक्व करता है। तो यहां देखिए first third fifth, first third fifth, क्या बात है, फर्स्ट थर्ड फिफ्थ, चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की तरफ। चलिए वाहित मल निस्तारण की बात की जाती है।
वाहित मल उपचार संयंत्र एसटीपी में फ्लॉक्स बनते हैं। क्या बनते हैं? फ्लॉक्स। ये क्वेश्चन भी आ चुका है एआईपीएमटी के अंदर, फ्लॉक्स क्या होते हैं? वायवीय जीवाणु कवक तंतु, है ना। तो ध्यान रखना, एरोबिक बैक्टीरिया फंगल फिलामेंट्स को फ्लॉक्स कहा जाता है। ये फ्लॉक्स बनते कहाँ है? याद रखिएगा, जो सबसे पहले गंदा पानी होता है, सीवेज का पानी, तो उसको पहले फिजिकल ट्रीटमेंट करते हैं। फिजिकल का मतलब भौतिक उपचार किया जाता है। सबसे पहले उसको फिल्टर किया जाएगा, है ना, छाना जाएगा, फिर उसको सेडिमेंट किया जाएगा, अवसादित किया जाएगा। बड़े-बड़े जो पदार्थ है वो नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं। अब जो सेटल होते हैं उसे कहते हैं प्राइमरी स्लज। क्या बोलते हैं? Primary sludge. जो ऊपर गंदा पानी होता है उसे कहते हैं सुपरनेटेंट। क्या कहते हैं? वही स्त्राव। जो बात करते हैं सुपरनेटेंट को इफ्लुएंट भी कह सकते हैं। तो प्राथमिक उपचार के अंदर प्राइमरी ट्रीटमेंट, जो फिजिकल ट्रीटमेंट होता है, जिसमें दो प्रक्रम लेंगे, फिल्ट्रेशन और दूसरा सेडिमेंटेशन, है ना, निशांत, है ना, जो निस्यंदन की बात करते हैं, छनन करना और अवसादन करना। तो वहां हम बात करते हैं, वहां प्राइमरी स्लज बनता है, जबकि ये फ्लॉक्स जो बनते हैं वो बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट में बनते हैं बच्चों। बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट के अंदर जब खुले टैंक के अंदर बैक्टीरिया को मिलाया जाता है तो ये जो है ऑर्गेनिक सब्सटेंस को कंज्यूम करते हैं, ठीक है, तब जाकर ये सेटल होते हैं। जो जीवाणु है, कवक तंतु है, वो सेटल होंगे, नीचे बैठेंगे, उनको फ्लॉक्स कहेंगे। तो इसे कहते हैं एक्टिवेटेड स्लज या प्राइमरी स्लज की बात करते हैं। ध्यान रखना इसके अंदर। तो यहां पर जो देखिए इसमें दो चीजें हैं, इसे क्या कहेंगे? एक्टिवेटेड स्लज सेकेंडरी स्लज या एक्टिवेटेड स्लज प्राइमरी स्लज, क्या कहा जाएगा भाई इसके अंदर? ये जो है एक्टिवेटेड स्लज होगा। क्या होगा? एक्टिवेटेड स्लज होगा। प्राइमरी स्लज तो कहां बनता है? प्राइमरी ट्रीटमेंट में बनता है। तो ये सेकेंडरी स्लज की बात करेंगे, है ना, ध्यान रखना इसके अंदर। हाँ, तो ये चीज याद रखना भाई, सेकेंडरी स्लज और प्राइमरी स्लज में अंतर है। सबसे पहले जो बनता है वो प्राइमरी स्लज कहां बनता है? प्राइमरी ट्रीटमेंट में बनता है। ये सेकेंडरी स्लज है, एक्टिवेटेड स्लज या सेकेंडरी स्लज की बात कर सकते हैं अपन, ठीक है। प्राइमरी इफ्लुएंट नहीं होगा, फ्लॉक्स की बात की जा रही है, याद रखना इसके अंदर जो दोनों चीजें दे रखी है, तो इसे क्या कहा जाएगा? एक्टिवेटेड स्लज कहा जाएगा। क्या? एक्टिवेटेड स्लज कहा जाएगा, है ना, सेकेंडरी स्लज है एक तरह से, ठीक है। प्राइमरी स्लज कहां बनता है? सबसे पहले प्राइमरी ट्रीटमेंट में बनता है। बहुत अच्छा ऑप्शन है ये, गलत कर सकते हैं आप लोग, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा सत्य होगा? Which of the following is true? कौन सा सत्य है? एक जल निकाय में बीओडी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ जाती है यदि यहां वांछित मल मिलाया जाता है। बिल्कुल सही है। एक चीज याद रखना, बीओडी जो है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, क्या कहते हैं?
एक लीटर पानी के अंदर जो बैक्टीरिया है वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस, कार्बनिक पदार्थों को ऑक्सीकृत करेंगे तो उसके लिए कितनी ऑक्सीजन की जरूरत होती है, ठीक है, उसे कहा जाता है बीओडी। अगर कहूंगा कि वेस्टेज ज्यादा है, है ना, वाहित मल ज्यादा है तो बीओडी ज्यादा है, कचरा ज्यादा तो बीओडी ज्यादा। तो बीओडी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वेस्टेज के, जितना ज्यादा वेस्टेज उतनी ज्यादा बीओडी। एक दूसरा क्रम आपको याद रखना है, BOD inversely proportional to DO, dissolve oxygen. अगर हम बात करते हैं पानी के अंदर घुली हुई ऑक्सीजन ज्यादा है तो बीओडी कम है। हमारा उद्देश्य बीओडी को कम करना होता है। तो यहां देखिए इसमें लिखा है कि वाटर बॉडी की बात है, सीवेज अगर मिलाएंगे तो बढ़ेगा, बिल्कुल सही लिखा है ये तो। BOD is high for polluted water, heavy organic load, बिल्कुल सही लिखा है, ये बात भी बिल्कुल सही दे रखा है, ठीक है। In a sewage treatment plant during secondary treatment BOD initially rise and then falls, बिल्कुल सही है। अगर हम बात करते हैं फिजिकल ट्रीटमेंट के बाद बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट किया जाता है, यानी जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है उसे खुले टैंक में लेकर जाएंगे, बैक्टीरिया को मिलाकर उसको विडोलित करते हैं, है ना, हिलाते बच्चों, ठीक है ना, क्लियर है, एजिटेशन किया जाता है। उससे क्या होता है, उससे सबसे पहले बैक्टीरिया बढ़ते हैं और फिर हम बात करते हैं वो उन ऑर्गेनिक सब्सटेंस को क्या करते हैं, खाते हैं, जिससे बात करते हैं कि बीओडी का लेवल बाद में धीरे धीरे कम, तो पहले ज्यादा होती है उसके बाद बीओडी कम की जाती है, आई उसके बाद ही तो बनता है एक्टिवेटेड स्लज, सेकेंडरी स्लज जिसे कहते हैं, राइट। तो ये चीज भी बिल्कुल सही लिखी है, यानी सारे स्टेटमेंट बिल्कुल क्या है, सत्य है। याद रखना, neet का एक अच्छा सवाल था एआई पिम्पटिंग के अंदर, पेट्रोलियम इंडस्ट्री के अंदर बीओडी को कंसीडर नहीं किया जाता। क्यों नहीं किया जाता है? पेट्रोलियम के जो प्रोडक्ट होते हैं वो टूट नहीं सकते, अपघटित नहीं होते। याद रखना, पेट्रोलियम इंडस्ट्री के प्रोडक्ट को बीओडी के लिए यूज नहीं किया जा सकता क्योंकि उनका अपघटन नहीं होता है। वहां सूडोमोनास प्यूटिडा का इस्तेमाल किया जाएगा, सुपरबर्ग, आनंद मोहन चक्रवर्ती ने जिसको खोजा था, ठीक है। तो याद रखना, पेट्रोलियम इंडस्ट्री को बीओडी के लिए नहीं जोड़ा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्राइकोडर्मा एक सहजीवी शैवाल है जो सामान्यतः मूल पारिस्थितिकी विज्ञान में सामान्य और कई प्रभावशाली पादप रोगों में लाभकारी है। बेटा देखो, ट्राइकोडर्मा की बात की जा रही है, ट्राइकोडर्मा शैवाल नहीं होता है, कवक होता है। क्या है? फंगस होता है। क्या होता है? ये सिम्बायोटिक एल्गी नहीं है, ये एक फंगस है जो प्लांट पैथोजन को डिटेक्ट करने में है ना, जिसका यूज किया जाता है। पहली बात गलत बोल दी भाई। व्याध पतंग एक जैव नियंत्रक कारक है क्या? ड्रैगन फ्लाई बायो कंट्रोल एजेंट है? जी हाँ, बिल्कुल सही है। ड्रैगन फ्लाई जो होता है बिल्कुल सही है, ये ड्रैगन फ्लाई की बात करते हैं या लेडी है ना, लेडी बर्ड बीटल की बात करते हैं, ये बिल्कुल सही लिखा है, सही है। मॉस्किटो को खाती है, लेडी बर्ड की एफिड की बात करते हैं उसको खाती है, ये बिल्कुल सही बात है। ड्रैगन फ्लाई है, लेडी बर्ड बीटल है, ncert में दे रखा है।
फिर देखिए बेसिलस थुरिंजिसिस यानी बीटी क्रॉप्स की बात की जाएगी। Spores are mix in alcohol and spray to vulnerable plants like brassica और फ्रूट ट्री। बेसिलस थुरिंजिसिस जीवाणु को अल्कोहल में मिलाया जाता है क्या? जी नहीं। बेसिलस थुरिंजिसिस के बीजाणु का सेचेट आते, पैकेट आते, पाउडर आता है, इन्हें पानी में घोला जाता है। क्या पानी में घोला जाता है? अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, अल्कोहल के साथ मिक्स नहीं किया जाता है, याद रखिएगा, पानी के साथ मिक्स किया जाता है, गलत है। हर चीज को ध्यान से पढ़ना, पानी के साथ मिलाकर छिड़का जाता है। बैकुलो वायरस आर्थ्रोपोडा पर हमला करते हैं क्या? बिल्कुल सही बात लिखी है। बैकुलो वायरस जो होते हैं स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, नैरो स्पेक्ट्रम में काम करते हैं, आर्थ्रोपोडा पर ही अटैक करते हैं। ह्यूमन, प्लांट और दूसरे इंसेक्ट पे इनका कोई असर नहीं होता है, स्पेसिफिक होते हैं, ध्यान रखिएगा, आर्थ्रोपोडा के मेंबर पे ही अटैक करेंगे, ठीक है। यहां ध्यान रखना, न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस जाति विशेष बड़े स्पेक्ट्रम कीटनाशक उपयोगिता को रखते हैं क्या? न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस की बात करते हैं, यही है इसमें। बैकुलोवायरस क्या है? न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस जीनस है, ये जीनस का नाम है बच्चों, ये जीनस का नाम होता है, याद रखना, ये जीनस का ही नाम होता है इसका। किसका जीनस है ये? इसी का, बैकुलोवायरस का जीनस है, वंश है, ठीक है ना, ये इसी का जीनस होता है, जीनस होता है, वंश होता है, ठीक है। और यहां लिखा बड़े स्पेक्ट्रम नहीं होता, नैरो होता है, गलत लिखा है ना, क्या आना चाहिए यहां पर? नैरो स्पेक्ट्रम आना चाहिए। तो देखो इसमें चौथा तो सही है और ये पांचवी बात, बात करते हैं गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखो इसमें क्या पूछा है, सही कौन सा है, सही बताओ। सेकंड सही है, है ना, और फोर्थ सही है, सेकंड सही है और फोर्थ सही है, ठीक है ना। तो ये चीजें याद रखना। चौथा ऑप्शन क्या, चौथा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा, याद रखना। नैरो होता है, गलत हो गया, ये बात बिल्कुल सही है, ये बात बिल्कुल सही है, ये बात गलत हो चुकी है, ध्यान रखना, ये बात गलत हो चुकी है। आगे मेरी बात समझ में, न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस जीनस है बैकुलोवायरस का, जो हम बात करते हैं इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट में इसका उपयोग किया जाता है। जो लाभकारी कीट है उसको संरक्षित करने के अंदर, कंजर्व करने के अंदर आईपीएम में इसका उपयोग किया जाता है। ये भी चीज आपको याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चावल के खेत में महत्वपूर्ण जैव उर्वरक इनमें से कौन सा होगा भाई? चावल के खेतों की बात की जा रही है, बताइए। चावल के खेतों के अंदर बात करते हैं, राइस फील्ड के अंदर एनाबिना, एनाबिना ओलोसीरा, है ना, ध्यान रखना साइनोबैक्टीरिया का इस्तेमाल किया जाता है। किसका? साइनोबैक्टीरिया का इस्तेमाल किया जाता है चावल के खेतों के अंदर। ग्लोमस फॉस्फोरस के एब्जॉर्प्शन में माइकोराइजा, है ना। ये हम जो बात करते हैं माइकोराइजा की बात करते हैं, और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन में भूमिका निभाता है, एक बेहतरीन सवाल है फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन के अंदर, ठीक है। राइजोबियम तो आपको पता है लेग्यूम के अंदर इस्तेमाल करेंगे, लेग्यूम रूट की बात करते हैं वहां नोडुल में मिलेगा। और न्यूरोस्पोरा तो क्या है, न्यूरोस्पोरा तो फंगस है, यहां तो इसका इस्तेमाल नहीं होगा। एनाबीना जो है बच्चों वो बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैव सक्रिय पदार्थ और भूमिका दे रखी है भाई। माइक्रोब्स का एक बेहतरीन सवाल है, बिल्कुल बहुत बेहतरीन सवाल है, बिल्कुल एजोला का भी इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल सही है। एजोला जो है टेरिडोफाइट्स है, वह ऑप्शन था नहीं, एजोला टेरिडोफाइट्स का इस्तेमाल किया जाता है, एनाबीना का इस्तेमाल किया जाता है, एलोसीरा का इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल सही है। तो यहां बात करते हैं स्टेटिन, स्टेटिन की बात करते हैं। स्टेटिन क्या करता है, साइक्लोस्पोरिन क्या करता है, स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या करता है, लाइपेज क्या करता है, भाई देखिए इसके अंदर, ठीक है ना। हाँ, तो स्टेटिन की बात करते हैं भाई, स्टेटिन की बात करें, चलिए स्टेटिन क्या करता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को क्या करेगा, कम। मोनास्कस परपूरियस इससे मिलता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है। साइक्लोस्पोरिन की बात करेंगे, ये आपके किडनी ट्रांसप्लांटेशन में इम्यूनोसप्रेसेंट एजेंट की तरह काम करेगा। स्ट्रेप्टोकाइनेज की बात की जाती है, ये क्लॉट बस्टर है, प्लेक को घोलने का काम करता है स्ट्रेप्टोकाइनेज। 3000 का इंजेक्शन आता है बच्चों स्ट्रेप्टोकाइनेज का, ठीक है। लाइपेज की बात करते हैं तो तेल धब्बों के लिए काम करेगा, पहला ऑप्शन जो दिख रहा है, मिलाइए ए का थर्ड, ए का थर्ड, एक ही मैच कर रहा है यार, बी का कितना आसान हो जाता फिर ऐसे तो, एक ही ऑप्शन जब मैच करे तो कितना आसान हो जाता। चौथा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी को घुमाकर एग्जाम में कैसे पूछा जा सकता है, ये neet में भी ऐसे ज्यादातर यही सवाल पूछे जाएंगे, है ना। यीस्ट की बात की जा रही है, स्टेटिन बिल्कुल सही है। मोनास्कस परपूरियस क्या है भाई, मोनास्कस परपूरियस की बात करते हैं, मोनास्कस क्या है, यीस्ट है, क्या है ये, यीस्ट है, बिल्कुल सही है। एसिटोबैक्टर एसिटाई एसिटिक एसिड, ये बात भी सही है। एस्परजिलस नाइगर सिट्रिक एसिड की बात की जा रही है, ये बात भी बिल्कुल सही है। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिली है ना ब्यूटालिकम से लैक्टिक एसिड थोड़ी मिलता है, ये तो हमारे LAB लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया से मिलता है, है ना, ध्यान रखना। चौथा ऑप्शन, सारे ऑप्शन पढ़ा करो। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटालिकम से ब्यूटारिक एसिड मिलता है, लैक्टिक एसिड नहीं मिलता है। स्टेटिन मोनास्कस परपूरियस यीस्ट से मिलता है, बिल्कुल सही है। एसिटिक एसिड है ना, ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है। चौथा ऑप्शन गलत जवाब होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा सही होगा भाई? करेक्ट ऑप्शन ढूंढना है आप लोगों को। चलो डॉक्टर्स बताओ मुझे। Activated sludge is digested by aerobic bacteria to produce marsh gas, यानी सक्रिय आपंक को वायवीय जीवाणु द्वारा विघटित किया जाता है ताकि मार्श गैस का उत्पादन किया जाए। मार्श गैस का मतलब है सी एच फोर, मीथेन, गोबर गैस। ध्यान रखिए, जनरली हम बात करते हैं जो मवेशी है उनके कैटल के अंदर होते हैं ये मीथेनोजन बैक्टीरिया, ठीक है ना, तो वहां एक काम होता है गोबर गैस के लिए। सेकेंड, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट होता है। बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट जो बंद चैम्बर होते हैं वहां पर हम बात करते हैं मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है, वहां भी ये मिथेनोजन बैक्टीरिया एन एरोबिक होते हैं, यानी ध्यान रखना एरोबिक नहीं होते हैं, एरोबिक नहीं होते हैं, वायवीय जीवाणु नहीं होते, ये, ये वायवीय जीवाणु नहीं होते हैं, याद रखना मिथेनोजन अवायवीय माने जाते हैं, एन एरोबिक होते हैं, ठीक है। और इस बायो, बायोगैस के अंदर या गोबर गैस के अंदर बात करते हैं मीथेन होगा, सी ओ टू होगा, एच टू एस होगा, ठीक है ना। तो यहां बात करते हैं एच टू एस हो सकता है, हाइड्रोजन हो सकता है, सी ओ टू हो सकता है। पहला चीज गलत है। एस्परजिलस नाइगर साइक्लोस्पोरिन ए बनाता है क्या? जी नहीं, गलत है, ये तो ट्राइकोडर्मा बनाता है। पेनिसिलिन की खोज के लिए हम बात करते हैं भाई फ्लेमिंग, चैन और फ्लोरी को नोबेल प्राइज के लिए चुना गया, बिल्कुल सही है, ठीक है ना, ये बात बिल्कुल सही है। बीओडी की बात की जाती है, amount of oxygen produce by bacteria during decomposition, जी नहीं, ठीक है ना, ऑक्सीजन को प्रोड्यूस नहीं किया जाता, उसका तो यूज किया जाता है। बैक्टीरिया ऑक्सीजन का यूज करके कार्बनिक पदार्थों का अपघटन करते हैं, ये बात भी बिल्कुल गलत लिखी है, ऑक्सीजन को प्रोड्यूस नहीं किया जाता है, है ना, ऑक्सीजन को जनित नहीं किया जाता, उसका तो उपयोग किया जाता है। इसका मतलब तीसरा उत्तर बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छा सवाल है मैच द कॉलम का। बीओडी, केवीआईसी, एलएबी, एसटीपी को मिलाना है। बीओडी की बात करते हैं, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। सिंपल सी बात करते हैं, इसका मुख्य उद्देश्य क्या, ऑक्सीजन को जो मेजर करना होता है, ठीक है ना। तो यहां हम बात करते हैं इसका उपयोग होगा भाई बताओ बीओडी के अंदर measure of organic matter in water, जल में कार्बनिक पदार्थों की माप कह सकते हैं, ठीक है ना, कितनी ऑक्सीजन यूज की जा रही है बस उसी से पता लग सकता है। केवीआईसी है ना, खादी है village industries commission, Khadi village industries commission subsidy देती है, पैसा देती है, बायोगैस प्लांट लगाओ आप लोग, है ना, बायोगैस प्लांट लगाने के लिए पैसा देती है, ठीक है। तो देखिए इसमें से कौन मैच कर सकता है, प्रोडक्शन ऑफ बायोगैस फिफ्थ कह सकते हैं, इनडायरेक्टली मैच करना पड़ेगा। एलएबी की बात करते हैं, एलएबी का जो मेन काम होता है भाई क्या होता है, विटामिन बी बारह के लिए हम कह सकते हैं। जी हाँ, कर्ड में मिलते हैं, दही में मिलते हैं, इंक्रीज करते हैं विटामिन बी बारह को, बिल्कुल सही है। एसटीपी की बात करते हैं, ट्रीटमेंट की बात करते हैं सीवेज ट्रीटमेंट में, तो ए का बात करते हैं सेकंड, सेकंड है ना, और बी का हम बात करते हैं इसमें फिफ्थ आएगा, सेकंड फिफ्थ यहां दे रखा है, सी की फोर्थ और डी का फर्स्ट। चौथा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही जवाब जाएगा। चलिए बच्चों, एक और बेहतरीन सवाल था, बायो कंट्रोलिंग एजेंट का एक बेहतरीन सवाल माना जाता है। जी हाँ, उस समूह की पहचान करना है जो सभी जैव पीड़कों के जैविक नियंत्रण में काम आते हैं, है ना। बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट की बात करेंगे, Trichoderma, nucleopolyhedrovirus, Bacillus thuringiensis, ladybird, ladybug beetle, Bacillus thuringiensis BT gene, है ना, जो पहले निष्क्रिय क्राई प्रोटीन बनता है, जैसे ही इंसेक्ट उसको खाता है तो उसके अंदर जो आहार नाल गट के अंदर अल्कलाइन पीएच होती है वो डिसॉल्व हो जाता है और एक्टिव हो जाता है और इंटेस्टाइन को रप्चर कर देता है और उस बेचारे इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस काम करता है, है ना, कॉटन बॉल वर्म वगैरह पढ़ा होगा। तो ये देखिए सब के सब जो है वो कंट्रोलिंग एजेंट में नाम आते हैं। Dragon fly, Bacillus thuringiensis, ladybird और एफिड्स की बात करते हैं, एफिड्स का नाम नहीं आता, एफिड्स को तो बेचारे को खत्म किया जाता है। लेडीबर्ड, पेनिसिलियम, बैकुलोवायरस, एस्परजिलस, तो आप देख सकते हैं पहला ही उत्तर बिल्कुल परफेक्ट है। एस्परजिलस हम नहीं पढ़ते हैं, ठीक है ना, पेनिसिलियम हम नहीं पढ़ते हैं। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर जो पहला ही ऑप्शन है वो बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। पहला होगा बच्चों, पहला ऑप्शन होगा एस्परजिलस। ध्यान से पढ़ा करो ऐसे ऑप्शन को, ये जो पहला ऑप्शन है वो बिल्कुल परफेक्ट उत्तर होगा। चलिए एक बेहतरीन सवाल, मैच द कॉलम का ही क्वेश्चन बनता है माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर के अंदर। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, साइक्लोस्पोरिन ए बिल्कुल सही है, इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट है, प्रतिरक्षा संदमक औषधि है, किडनी ट्रांसप्लांट में इसका उपयोग किया जाएगा, बिल्कुल सही बात है। मोनास्कस परपुरियस एक तरह की यीस्ट है, कवक है, स्टेटिन मिलता है और ये ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करता है, बिल्कुल सही लिखा है। स्ट्रेप्टोकोकस स्ट्रेप्टोकाइनेस मिलेगा और रिमूवल ऑफ क्लॉट बस्टर की बात करते हैं, ये बात भी बिल्कुल सही है। और क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटालिकम लाइपेज और रिमूवल ऑफ ऑयल स्टेन, भाई लाइपेज ये बात तो बिल्कुल सही जमी है, पर ये ब्यूटालिकम से लाइपेज नहीं मिलता है, याद रखिएगा। ब्यूटालिकम से ब्यूटारिक एसिड बनता है, इसका मतलब ये चीज क्या है, गलत है। चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही नहीं होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और अच्छा सवाल। अब हम बात करेंगे कॉकरोच की। वैसे कॉकरोच हमने पढ़ा है, फिर भी मैं सोचता हूं कि कॉकरोच पे और क्वेश्चंस होने चाहिए, है ना? बिल्कुल। तो कॉकरोच की कुछ और बेहतरीन सवाल है। पेरीप्लेनेटा की बात की जा रही है। कॉकरोच के संदर्भ में आपको बताना है कि कौन सा सही ऑप्शन होगा। संपूर्ण शरीर एक कठोर काइटिन बाह्य कंकाल से आवृत होता है। कॉकरोच के अंदर बाह्य कंकाल काइटिन का बना होता है। क्या? काइटिन का बना होता है, याद रखिएगा, बिल्कुल सही लिखा है। The entire body is covered by hard काटी है ना काइटिनस एक्सोस्केलेटन। कवक की कोशिका भी थी काइटिन की, कीटों का बाह्य कंकाल एक्सोस्केलेटल भी काइटिन का बना होता है, और काइटिन जो है एक होमोपॉलीसेकेराइड होता है, एन एसिटाइल ग्लूकोजामीन से बनता है, याद रखिएगा। और धरती पर दूसरा सबसे मिलने वाला ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है, पहला सेलुलोज फिर काइटिन आता है। In each segment exoskeletal has hardened plate called sclerites. बिल्कुल ncert कहती है इन काइटिन की प्लेटों को क्या कहते हैं? स्क्लेराइट्स कहा जाता है। जो काइटिन की प्लेट्स होती है उसे क्या कहते हैं? स्क्लेराइट्स कहते हैं। ये बात भी बिल्कुल सही है। और ऊपर की बात करते हैं टर्गम, नीचे स्टर्नम कहलाता है। ऊपर की क्या कहते हैं? टर्गम, नीचे को क्या कहते हैं? स्टर्नम। तो टर्गम ऊपर की प्लेट, नीचे की प्लेट को कहते हैं स्टर्नम, और साइड की प्लेटों को कहा जाता है, जी हाँ, आर्टिकुलर। क्या? आर्टिकुलर मेम्ब्रेन या आर्थ्रोइडल मेम्ब्रेन कहा जाता है। Sclerites are joint to each other by thin और फ्लेक्सिबल आर्टिकुलर, ये बात भी बिल्कुल सही है। चौथा ऑप्शन इसमें क्या जाएगा? सही जवाब जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, कॉकरोच की और बात करते हैं और आपको बताना है सही क्या होगा। नर और मादा दोनों में उदर दस खंडों से बना होता है। अगर कॉकरोच की बात करते हैं तो कॉकरोच में एक हेड वाला पार्ट है, फिर थोरेक्स में तीन पार्ट होते हैं, फिर एब्डोमेन में दस पार्ट होते हैं, है ना। एक सिर वाला भाग हो गया, फिर थोरेक्स वक्ष के अंदर तीन भाग होते हैं, प्री, है ना, मीजो और मेटा। उसके बाद उदर के अंदर दस खंड होते हैं, एब्डोमेन के अंदर दस सेगमेंट होते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, बिल्कुल सही बात है, टेन सेगमेंट होते हैं, शाश्वत है। मादा में गुद्य सुख नहीं पाया जाता। Anal style are absent in female. क्या है? स्टाइल की बात करें, स्टाइल केवल मेल कॉकरोच मारेंगे, ध्यान रखना। फ्रॉग की बात की जाती है तो वोकल कॉर्ड यानी आवाज की बात करते हैं वो केवल मेल फ्रॉग में होता है। बीडर्स की कैनाल की बात करते हैं वो केवल मेल फ्रॉग की किडनी में पाई जाएगी, ठीक है। और हम बात करते हैं उसी तरह कॉकरोच के अंदर एनल स्टाइल भी केवल मेल में मिलता है, मादा में गूदे सुख अनुपस्थित होते हैं। Anal style are absent in female, बिल्कुल सही लिखा है, बिल्कुल सही लिखा है बच्चों, बिल्कुल सही लिखा है। एनल स्टाइल केवल मेल में पाए जाएंगे।
गूदीय लूम केवल मादाओं में मिलते हैं क्या? Anal cerci is found only in female? जी नहीं, दोनों में मिलते हैं, ये दोनों में मिलते हैं बच्चों, ध्यान रखना। एनल सर्काई जो होते हैं, है ना, तो इसमें ध्यान रखना एनल स्टाइल जो है वो नाइन्थ स्टर्नम के अंदर देखने को मिलते हैं। एनल सर्कस जो है दसवें खंड के अंदर टर्गम वाले भाग में मिलते हैं। नर और मादा दोनों में पाए जाते हैं, वाइब्रेशन का काम करते हैं। जैसे ही आप बात करते हैं ये सही, ठीक है, तो कॉकरोच भाग जाता है क्योंकि वो वाइब्रेशन को कौन कैप्चर करते हैं? साउंड रिसेप्टर है। जी हाँ, साउंड रिसेप्टर होते हैं, ये दोनों मिलेंगे, ये गलत बात है। अगर पंखों को टैगमिना कहा जाता, बिल्कुल सही है। फोर विंग्स को टैगमिना कहते हैं, विच आर ट्रांसपेरेंट और मेम्ब्रेन। नहीं भाई, ट्रांसपेरेंट तो पीछे वाले पंख होते हैं, ये क्या होते हैं? लेदरी होते हैं, डार्क होते हैं, मोटे होते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये चीज गलत है। जो ट्रांसपेरेंट होते हैं, पारदर्शी होते हैं, वो पिछले पंख होते हैं, और ध्यान रखना पिछले पंखों से ही कॉकरोच की उड़ान होती है। ये जो फोर विंग होते हैं वो पिछले पंखों को ढक देते हैं, याद रखना। ये थोड़े गहरे होते हैं, डार्क होते हैं, टैगमिना कहते हैं, पीछे वाले पंखों को ढकते हैं, और जो हिंड विंग्स होते हैं उसी से कॉकरोच उड़ता है, याद रखना, ठीक। सेकेंड चीज, फोर विंग्स जो होते हैं मीजोथोरेक्स से निकलते हैं और हिंड विंग्स मेटाथोरेक्स से निकलते हैं। प्रोथोरेक्स से कोई विंग नहीं निकलता है, याद रखना। जबकि तीनों वक्ष या थोरेक्स से एक एक जोड़ी टांगे लेग्स जरूर निकलती है, यह भी अच्छी बात है। तो ये गलत हो गया। फिर हम बात करते हैं hind wings are use in flight, बिल्कुल सही है। तो बताइए कौन सा सही है? फर्स्ट, सेकंड और फिफ्थ। फर्स्ट, सेकंड और फिफ्थ, पहला ही उत्तर जो है वो बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, मादा कॉकरोच की बात की जा रही। चलिए फीमेल कॉकरोच को अगर देखें तो क्या क्वेश्चन बनता है? Seventh sternum is boat shape, NCERT कहती है, और हमें पता है कि सातवां जो होता है स्टर्नम वो कैसा होता है? नौका जैसा होता है। क्या होता है? नौका जैसा, बिल्कुल सही है। और हम बात करते हैं जो आठवां नमा, नीचे दे रखी लाइन, सातवें स्टर्नम के साथ अगर आठवां नमा मिल जाए तो वो ये ब्रूड पाउच बनाते हैं। फीमेल में क्या बनाते हैं? ब्रूड पाउच बनाते हैं। ये बिल्कुल सही लिखा है। फीमेल में सातवां जो स्टर्नम खंड होता है, नीचे वाले खंड को स्टर्नम, ऊपर वाले को टर्गम कहा जाता है। ये बात बिल्कुल सही है। आठवें नम्मे के साथ मिलकर ये ब्रूड पाउच बनाते हैं, ये बात भी सही है। जनन कोष्ठ के अग्र भाग में मादा जनन छिद्र होगा, शुक्रगाहिका समपार्श्विक ग्रंथियां पाई जाती है। जेनिटल पाउच के अंदर फीमेल है ना, बात करते हैं गाइनोफोर है, स्पर्मेथिकल पोर है और कोलेटरल ग्लैंड होती है। ये बात भी बिल्कुल सही है। एक और अच्छी बात बताता हूं, कोलेटरल ग्लैंड करती क्या है?
फीमेल के अंदर ये कोलेटरल ग्लैंड जो अंड कवच होता है, एग सेल होता है, ऊथीका को कवर करने का काम करता है। ये जो बात करते हैं ध्यान रखना, ठीक है ना, कवर, कवर्ड ऊथीका, ऊथीका की कवरिंग का काम करता है, याद रखना कोलेटरल ग्लैंड। कोलेटरल ग्लैंड ऊथीका की कवरिंग करते हैं, उसे मोटा बनाते हैं जिसमें एग रहते हैं, याद रखिएगा। ये बात भी बिल्कुल सही है, सारे के सारे स्टेटमेंट फीमेल के लिए बिल्कुल सही माने जाएंगे, ठीक है। और यहां देखिए एक और चीज आ रही है स्पर्मेथिकल पोर, फीमेल के अंदर सिक्स सेगमेंट के अंदर, फीमेल की जब बात की जाती है तो याद रखना 26 की, फीमेल कितने साल की, 26 की है। 26 का मतलब टू सिक्स, दो से छह के बीच में सेगमेंट में ओवरी होती है। 26 याद रखना, फीमेल 26 की होती है कॉकरोच में, टू सिक्स, दो से छह खंड के अंदर सेगमेंट के अंदर ओवरी होती है जिसमें आठ ओवेरियल्स होते हैं। ये सब मिलकर फिर वजाइना में खुलते हैं, जेनिटल पाउच में खुलते हैं। और सिक्स खंड के अंदर, सिक्स सेगमेंट के अंदर याद रखना स्पर्मेथिकल पोर होता है जो स्पर्म को कैच करने का काम करता है। मेल के अंदर स्पर्मेटोफोर पाया जाता है जहां पर जो स्पर्म होते हैं वो ग्लू के रूप में चिपके हुए एक बंडल रूप में होते हैं। स्पर्मेटोफोर मेल कॉकरोच में होंगे और वो फीमेल में जाएंगे तो कौन कैच करेगा? स्पर्मेथिकल पोर कैच करता है। याद रखना रिसीव, ये रिसीव करता है स्पर्म बंडल को, रिसीव स्पर्म बंडल है ना, और स्पर्म बंडल को हम कहते हैं स्पर्मेटोफोर। क्या बोलते हैं? स्पर्मेटोफोर कहा जाता है, ठीक है, जो शुक्राशय सेमिनल वेसिकल्स में रहेगा। तो यहां बात करते हैं सारे स्टेटमेंट क्या है, सही होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉकरोच की आहार नाल के लिए कौन सा गलत होगा? क्या पूछा है? गलत होगा। चलो भाई अच्छा सवाल है। Foregut comprises of mouth, pharynx, oesophagus, crop और गिजार्ड। क्या हम बात करते हैं इसकी अग्र, जो बात करते हैं जो अग्रांत्र है उसमें मुख, ग्रसनी, ग्रसिका, क्रॉप, वेसनी पाए जाते हैं? बिल्कुल सही है। एक सवाल आ चुका neet में, क्रॉप का काम होता है स्टोरेज, क्या करता है ये? स्टोरेज का काम करता है और ये ग्राइंडिंग का काम करेगी। क्या? ग्राइंडिंग। गिजार्ड का काम होता है पीसना, क्या होता है? पीसना होता है। बात बिल्कुल सही है, ठीक है, गलत पूछा है ना। संपूर्ण अग्र आंत्र क्यूटिकल द्वारा अस्तित्व रहती क्या? Entire foregut is line by cuticle. जी हाँ बिल्कुल सही बात है, ये बात भी सही है। A ring of 6 to 8 blind tubules called as hepatic gastric caeca present at the junction of midgut और hindgut. अरे भाई ध्यान से पढ़ो क्या लिखा है। हिपेटिक जो बात कर रहे हैं गैस्ट्रिक सीका मिडगट और हिंडगट के बीच में होती क्या? नहीं, फॉरगट और मिडगट के बीच में होती है। किसके बीच में होती है? ध्यान रखना ये आपके foregut, foregut and midgut आना चाहिए था, ठीक है, गलत हो गया भाई, गलत हो गया।
हिपेटिक सिका गैस्ट्रिक या डाइजेस्टिव जूस को सिक्रेट करती है, बात बिल्कुल सही है, पर यहां फॉर गट और मिड गट आना चाहिए। मिड गट और हिंड गट के बीच में तो मेलपीगियन ट्यूब्यूल्स होती है। क्या होती है? मेलपीगियन ट्यूब्यूल्स होती है जो उत्सर्जन का, एक्सक्रीशन का काम करती है। येलो कलर की 100 से 150 ट्यूब्यूल्स होती है जो है ना पोटेशियम यूरेट को एक्सक्रीट करेगी कॉकरोच के अंदर। तो तीसरा उत्तर यहां पर सही होगा। क्या बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉकरोच की शारीरिक गुहा सदैव रुधिर से भरी रहती है। The body cavity of cockroach remains filled with the blood and is called, क्या कहलाएगी भाई इसको, क्या कहेंगे? And the blood filled space are called. तो यहां जो बात करते हैं, the body cavity of cockroach remains filled with the blood, उस ब्लड को क्या कहा जाता? कॉकरोच के अंदर जो व्हाइट है ना कलरलेस फ्लूइड होता है, हीमोलिम्फ कहलाता है। क्या कहलाता है? हीमोलिम्फ कहलाता है। और ये आपके हीमोसील में भरा होता है, जो साइनस होते हैं, क्वार्टर होते हैं, क्योंकि कॉकरोच में अंदर ओपन सर्कुलेशन होता है। कॉकरोच के अंदर ध्यान रखिएगा, ओपन सर्कुलेशन होता है, खुला परिसंचरण तंत्र होता है। और कॉकरोच में ट्यूबुलर हार्ट होता है, तेरह चेंबर में हार्ट होता है। क्या? तेरह चेंबर में हार्ट होता है। तो यहां हीमोलिम्फ होगा है ना, और हीमोसील होगा। बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, एक और बेहतरीन सवाल, ncert की एक बहुत अच्छी लाइन है, which of the following helps in excretion in cockroach. तो देखिए नेफ्रोसाइट बिल्कुल सही है, uricose gland only in male, बहुत अच्छा सवाल है, डीप में अगर आ जाता ओनली इन मेल। ये जो यूरिकोज ग्लैंड है वो मशरूम ग्लैंड के ऊपर मिलते हैं। जी हाँ, मशरूम ग्लैंड जो मेल कॉकरोच के अंदर शुक्राशय सेमिनल वेसिकल्स के ऊपर होती है, स्मॉल और लार्ज ट्यूब्यूल के ऊपर मशरूम ग्लैंड होती है, जो एक एसेसरी ग्लैंड है, सहायक जनन ग्रंथि मानी जाती है, मेल कॉकरोच में होगी। तो याद रखिएगा मेल कॉकरोच में फैलिक ग्लैंड होती है जो मशरूम के ऊपर होती है, मशरूम ग्लैंड भी होती है, और यूरिकोज ग्लैंड भी उसके पास ही होती है, मशरूम के ऊपर ही होती है। तो uricose gland, phallic gland, mushroom gland male के अंदर मिलेगी, कोलेटरल ग्लैंड फीमेल में देखने को मिलेगी। अच्छे एक सवाल है। और फैट बॉडी भी होती है, यानी इसका मतलब बात करते हैं सारे के सारे तो सही है भाई, ये भले मेल में मिलता हो पर एक्सक्रीशन तो करता ही है, तो याद रखिएगा ओनली इन मेल में ही होगा, मेल कॉकरोच में। तो ये चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। और यहां पर एक और चीज रख दी जाए तो क्या होगा, मेल पिगियन जो मेन है, मेल पिगियन ट्यूबुल्स तो मेल है ना, मेल और फीमेल के अंदर दोनों में ही होगा, पर मेन है ये पोटेशियम, ध्यान रखना पोटेशियम यूरेट की बात करते हैं, यूरिक एसिड को एक्सक्रीट करता है। यूरिक एसिड जो होता है याद रखना, बहुत अच्छा सवाल है, यूरिक एसिड को एक्सक्रीट करेगा।
चलिए आंखों की बात की जाए, कॉकरोच के नर्वस सिस्टम की बात करते हैं तो कॉकरोच के नर्वस सिस्टम में ध्यान रखना गैंग्लिया होते हैं। क्या होते हैं? गैंग्लिया। ब्रेन के अंदर सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया होता है, तंत्रिकाओं का गुच्छा। थोरेक्स के अंदर वक्ष में तीन गैंग्लिया होते हैं और उदर के अंदर छह गैंग्लिया होते हैं। बेटा कितने? छह गैंग्लिया होते हैं, याद रखिएगा। थोरेक्स में वक्ष में तीन गैंग्लिया और उदर या एब्डोमेन में छह गैंग्लिया होते हैं। अब आंखों की बात कर रहे हैं, कॉकरोच की आंखें से आंखें मिलाना कभी, तो कॉकरोच की आंखों में आपको क्या दिखेंगे? अच्छा सवाल है, डेटाबेस है, अच्छे अच्छे गलत कर सकते हैं। 2000 छोटे छोटे लेंस होते हैं और हेक्सागोनल लेंस होते हैं। 2000 हेक्सागोनल लेंस होंगे, जी हाँ। और कॉकरोच की अगर हम बात करेंगे, मोजेक विजन होता है। क्या होता है? मोजेक विजन होता है, याद रखना, मोजेक दृष्टि कहते हैं। मोजेक दृष्टि का मतलब एक चीज देखूंगा पर उसके हजार कई गुना इमेज दिखाई, एक वस्तु के कई प्रतिबिंब दिखाई देते हैं, सिंगल ऑब्जेक्ट के कई सारे पिक्चर दिखाई देंगे, उसे कहते हैं मोजेक विजन। मोजेक विजन में एक अच्छी बात है कि यहां पर संवेदनशीलता ज्यादा होती है, मोर सेंसिटिविटी की बात की जाएगी, मोर सेंसिटिविटी होगा, पर यहां पर बात करते हैं सुग्राहिता कम होगी, लेस रिजोल्यूशन। क्या भाई रिजोल्यूशन अच्छा नहीं होगा। कॉकरोच देख तो पाएगा, बहुत सारी चीजें हैं दिख रही है उसको टुकड़ों में, पर वो इतना स्पष्ट नहीं देख पाएगा, ठीक है। तो ये चीजें हैं, तो यहां जो उत्तर है वो 2000 हेक्सागोनल जाएगा। बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉकरोच के संदर्भ में कथनों को पढ़ना है और आपको बताना है इसके अंदर करेक्ट क्या होंगे, सही कितने होंगे। चलिए भाई, संवेदी अंगों में श्रृंगिका, नेत्र मैक्सिलरी स्पर्श, लेबियल स्पर्श, गुदारोमक पाए जाते हैं। अगर कॉकरोच के सेंसरी ऑर्गन की बात करें तो एंटीना घूमते रहते हैं रसोई घर के अंदर, जो आसपास के वातावरण की जितनी संवेदना है उसको ग्रहण करते हैं, ठीक है। मैक्सिलरी पल्प होते हैं, लेबियल पल्प होते हैं। याद रखना कॉकरोच के अपर लिप को क्या कहते हैं? लेब्रम के लेबियम, लेब्रम फिर लेबियम, ध्यान रखना इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद मैक्सिला ऊपर होता है, मैंडिबल नीचे होता है। हमारा मैंडिबल नीचे है पर कॉकरोच का मैंडिबल ऊपर होता है। हमारा मैंडिबल सिंगल है पर कॉकरोच में दो मैंडिबल होते हैं। तो ऊपर कॉकरोच के मैंडिबल, नीचे मैक्सिला होता है, ऊपर लेब्रम और नीचे लेबियम, लिप्स को कहते हैं। हाइपोफेरिंक्स की टंग को कहा जाता है। यह भी अच्छा सवाल है, तो ये सारी चीजें लिखिए, बिल्कुल सही लिखा है इन्होंने, ठीक है। कॉकरोच के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क और गुच्छिकाएं अदर तंत्रिका रज्जुक पाया जाता है। क्या लिखा है? ब्रेन और गैंग्लियो की बात करते हैं, वेंट्रल नर्व कॉर्ड मिलती है, बिल्कुल सही है। नॉन कॉर्डेट्स के अंदर वेंट्रल कॉर्ड देखने को मिलती है, यह बात भी बिल्कुल सही है।
Spiracles are present on the lateral side of the body. Cockroach के श्वसन की बात की जाते हैं तो ट्रैकियल ट्यूब होती है, फिर वो ट्रैक्योल्स में बढ़ जाती है और कॉकरोच के पार्श्व भागों में 10 जोड़ी छोटे-छोटे श्वास रंध्र होते हैं जिन्हें स्पाइरेकल्स कहा जाता है। क्या स्पाइरेकल्स कहा जाता है? ये बात भी बिल्कुल सही है। 10 जोड़ी स्पाइरेकल्स श्वास छिद्र पाए जाते हैं। मेल पीगियन ट्यूब्यूल्स जो होती है वो line by glandular epithelium with ciliated cell, NCERT की लाइन है, याद रखना, बिल्कुल सही लाइन लिखी है ncert की। मेल पीगियन जो होते हैं वो ग्लैंडुलर है, ग्रंथिल होते हैं और सीलिया युक्त होते हैं और कॉकरोच में मुख्य उत्सर्जन का क्या करते हैं, काम करते हैं। कॉकरोच के पश्च वक्ष की, है ना, देखिए कॉकरोच के पश्च पंख की बात करेंगे, पश्च वक्ष से उत्पन्न होते हैं क्या? Hind wings in cockroach arise from metathorax. देखिए मैंने कहा था प्रोथोरेक्स से कोई पंख नहीं निकलते हैं, आगे वाले पंख फॉर विंग्स होते हैं वो मीजोथोरेक्स से निकलते हैं और हिंड विंग्स जो होते हैं वो मेटाथोरेक्स से निकलते हैं। बात बिल्कुल परफेक्ट लिखी है। और हिंड विंग्स जो होते हैं पश्च पंख होते हैं वो उड़ान में सहायता करते हैं, पारदर्शी होते हैं। अरे भाई सारे के सारे क्या है, सही है। पहला ही उत्तर जा रहा है फर्स्ट, बिल्कुल पांचों के पांचों क्या होंगे भाई, सही होंगे। क्या बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जनन की तरफ चलते हैं। कॉकरोच में निषेचन और परिवर्धन के लिए बात करते हैं। कॉकरोच में निषेचन और परिवर्धन के लिए बताइए मुझे कितने सही है भाई, कितने सही है आपको बताना है। कॉकरोच में ऊथीका जो होती है वो डार्क कलर की होती है, ब्लैकिश होती है, ब्राउन कैप्सूल होता है और 8 मिलीमीटर लंबी होती है। क्या बात बिल्कुल सही है? बिल्कुल सही है। ऊथीका का मतलब क्या होता है? अंड कवच है, याद रखना। कोलेटरल ग्लैंड, फीमेल में कोलेटरल ग्लैंड ही ये कवच का निर्माण करती है, याद रखना। कोलेटरल ग्लैंड ही इस ऊथीका का निर्माण करती है। फीमेल के अंदर बात करते हैं एवरेज 9 से 10 ऊथीका होती है। कितनी होती है? बिल्कुल सही है। ईच कंटेंट 30 से 40 है। अरे भाई 14 से 16 अंडे होते हैं भाई, 14 से 16 एग्स होंगे इसमें, याद रखना। ऊथीका 9 से 10 बिल्कुल सही है। हर ऊथीका में 14 से 16 अंडे होते हैं, 30 से 40 नहीं होते हैं। ये बात क्या है? गलत है। क्या है? गलत है। पेरीप्लेंटा में परिवर्तन पोरोमेटाबोलस, ncert की लाइन है। क्या मतलब होता है इसका? Development is through nymphal stage, बिल्कुल सही है। कॉकरोच में सबसे पहले निम्फ बनता है। निम्फ की बात करते हैं 13 बार मोल्टिंग करता है, फिर जाकर बात करते हैं लास्ट निम्फ के अंदर विंग पैड होते हैं, पंख नहीं होते। neet 13 का सवाल था, पंख केवल एडल्ट कॉकरोच में ही देखने को मिलेंगे। लास्ट निम्फ स्टेज के अंदर केवल विंग पैड होते हैं जहां से पंख आएंगे, पर पंख नहीं होते हैं। पंख केवल आपको एडल्ट कॉकरोच के अंदर ही देखने को मिलेंगे, याद रखना। तो यहां ये बात तो बिल्कुल सही है। पोरोमेटाबोलस, कॉकरोच की बात करें सबसे पहले निम्फ बनता है, फिर 13 बार निर्मोचन होता है, फिर एडल्ट कॉकरोच बनता है, तो इसे कहते हैं पोरामेटाबोलस डेवलपमेंट।
सही है। निम्फ लगभग तीन बार निर्मोचन करता है। भाई थ्री नहीं होता है, थर्टीन होता है। कितनी होता है? थर्टीन आएगा। कितना आएगा? थर्टीन टाइम्स की बात की जाएगी, है ना। एक डायोसोन हार्मोन इसमें हेल्प करता है, ये बात गलत है। Sperms are transfer through spermatophore, बताया था मैंने आपको, स्पर्म जो होते हैं वो स्पर्मेटोफोर के अंदर बंडल के रूप में रहेंगे, बिल्कुल सही बात है, याद रखना इसके अंदर। तो बताइए कौन से कथन सही है? पहला, तीसरा, पांचवा। पहला, तीसरा, पांचवा, ये देखो पहला, तीसरा, पांचवा, लास्ट ऑप्शन की बात करते हैं। चौथा ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे बात करते हैं। इसमें कॉकरोच के लिए गलत मिलान का चयन करना बच्चों, अगर हम बात करते हैं कॉकरोच के लिए गलत मिलान की बात करते हैं, इसमें क्रॉप फूड ग्राइंडिंग का काम करेगा क्या? अरे भैया क्रॉप का काम क्या होता है? स्टोरेज होता है। क्या होता है? स्टोरेज की बात करते हैं। क्या है? स्टोरेज की बात करते हैं। यहां जो हम बात करते हैं इसके अंदर मेटाथोरेक्सिक विंग फ्लाइट की बात करते हैं, बिल्कुल सही है। मेटाथोरेक्सिक विंग जिसको कहते हैं हिंड विंग्स है, फ्लाइट यानी उड़ान का काम करेंगे, बिल्कुल सही है। ओमेटीडिया विजन की बात करते हैं, हमने पढ़ा अभी दो हज़ार छोटे छोटे लेंस होते हैं, है ना। स्पाइरिकल्स रेस्पिरेशन का काम करेगा, शोषण का काम करेगा, ये बात भी हमने अभी पढ़ी है। तो इसका मतलब ये जो पहला ही ऑप्शन जो है वो बिल्कुल क्या है, गलत पूछा है, गलत उत्तर होगा, सही है। तो यहां जो पहला ऑप्शन है वही क्या है, गलत जवाब होगा। चलिए, तो ये कुछ कॉकरोच के बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल थे जिसका डिस्कशन हमने किया है। और अब जो हम बात करने वाले हैं, बिल्कुल पिक्चर देख रहे हैं आप लोग, जी हाँ, किसकी है? अवनी लखेरा की बात कर सकते हैं, ठीक है ना। अवनी लखेरा की बात करते हैं, wins gold and bronze, bronze भी जीता इन्होंने, क्या ब्रॉन्ज भी जीता है, याद रखना, विथ ब्रॉन्ज है ना, एंड ब्रॉन्ज मेडल दोनों जीते। अब डॉक्टर्स मैं क्या कहना चाहता हूं, बीस साल की एक लड़की है, बीस साल की उम्र है और पैरा ओलंपिक के अंदर ट्वेंटी इयर्स आपकी जैसी उम्र है, आपकी जैसी उम्र है, अगर ये लड़की, ये हिंदुस्तान की लड़की अगर गोल्ड और ब्रॉन्ज दोनों जीत सकती है, जी हां, अपने टारगेट पर निशाना लगा सकती है और अपनी झोली में गोल्ड और ब्रॉन्ज ला सकती है, तो आपको neet पर निशाना लगाना है। जी हां, आपको भी बिल्कुल सटीक निशाना लगाना है neet पर और आपको गोल्ड के रूप में neet की सीट जीतनी है। जी हां, एम्स की बात करेंगे, एक अच्छी मेडिकल कॉलेज की सीट पर निशाना लगाना है आप लोगों को, और मेरे हिसाब से आप लोग तैयार है, बिल्कुल तैयार है। तो इसी उम्मीद के साथ मैं कह सकता हूं कि अगर ये कर सकते हैं तो आप भी क्यों नहीं कर सकते। जी हां, आपने हर पूरी साल मेहनत की है बेटा, ठीक है ना, बहुत अच्छी तैयारी है आप लोगों की, बस अपने माइंड को एकदम फ्रेश रखना है, ठीक है, पेशेंसफुल रखना है, कोई टेंशन नहीं करनी है, अपने एनवायरनमेंट को हेल्दी रखना है, एकदम अच्छा खाना है, अच्छी नींद लेनी है, क्योंकि मेहनत की आपने और जो आप मेहनत करते ऊपर वाला भी आपका साथ देता है, ठीक है। आप पर टीचर का आशीर्वाद है, माता पिता का आशीर्वाद है, उस परम पिता परमेश्वर खुदा का आशीर्वाद है, तो फिर डरने की बात क्या है, है ना। तो अगर मेहनत आपके पास है तो बिल्कुल जो सोच सकता है, जिसमें यकीन करता है, उसे वो हासिल भी कर सकता है। जी हाँ, आप डॉक्टर्स बनने के लिए ही आए हैं, बिल्कुल आपका जिंदगी का पूरा जो एम है वो डॉक्टर बनना ही है, है ना, और आपको वो बनकर दिखाना ही है। बिल्कुल इसी उम्मीद के साथ बच्चों गियर अप बैच को समाप्त करते हैं और best of luck for exam. Thank you so much, good luck.